आज हम 15 मिनट में बनाएँगे बहुत ही tasty besan ki barfi. इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, तो वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपसे कोई स्टेप मिस ना हो जाए। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तभी तो आपकी बर्फ़ी इसी तरीके से बनकर तैयार होगी। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप आधा कप के जितना घी ले लीजिए कढ़ाई में और उसमें डाल देंगे एक कप बेसन। पहले तो गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा था ताकि जो घी है वो अच्छे से गर्म हो जाए, लेकिन बेसन ऐड करते ही फ्लेम को लो कर दीजिए। अच्छे से हम इस तरीके से चला लेंगे। इनिशियली आप देखेंगे कि जो बेसन है ना वो एकदम दरदरा हो गया है। बीच-बीच में इसी तरीके से आप चलाते रहिए, तब तक हम इसका शुगर सिरप तैयार करेंगे। शुगर सिरप बनाने के लिए यहाँ पे एक कप बेसन के हिसाब से मैंने लिया है आधा कप चीनी और उसमें डाल दिया है एक चौथाई कप के जितना पानी। जितना आप चीनी ले उसका आधा हिस्सा पानी लीजिएगा। गैस का फ्लेम हाई रखिए और शुगर सिरप बनने दीजिए। बस दो से तीन मिनट में ही ये बनकर रेडी होगा। इस तरीके से एक स्पून से चलाइए और फिर हाथों के बीच में रख के देखिए कि एक तार की कंसिस्टेंसी हुई या नहीं। बिल्कुल इस तरीके से। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। दूसरी ओर आप देखेंगे कि हमारा जो बेसन है ना वो बिल्कुल पेस्ट के जैसा हो गया है अभी, और हल्का हल्का इसका कलर भी डार्क होने लगा है। और दो से तीन मिनट हम इसे चलाएँगे ताकि ये एकदम पेस्ट के जैसा हो जाए। बेसन को भूनने का जो सारा मेथड है ना वो लो फ्लेम पर ही किया है। अगर आप फ्लेम को हाई करेंगे ना तो बेसन तो डार्क कलर का हो जाएगा, बट वो कच्चा रह जाएगा। बस अब इस मोमेंट पे मैं डाल दूंगी एक चम्मच के जितना इलायची पाउडर। जो शुगर सिरप हमने तैयार किया था ना वो ऐड कर लीजिए। फ्लेम को एकदम लो रखिएगा और कंटिन्यूसली चलाते रहिए। शुगर सिरप ऐड करते ही आप देखेंगे कि एकदम बबल्स बन गए हैं इसमें। इसे हमें तब तक चलाना है जब तक ये बबल शांत नहीं हो जाते, बिल्कुल इस तरीके से। अब और ज़्यादा पकाएंगे ना तो बर्फ़ी एकदम हार्ड हो जाएगी, तो फ्लेम को स्विच ऑफ कर दीजिए। एक प्लेट के ऊपर मैंने बटर पेपर ऑलरेडी ग्रीस करके रखा हुआ है, ये आप साइड में रख दीजिए पहले से ही, क्योंकि बाद में इतना समय नहीं मिलेगा। इसके ऊपर हम अपना मिश्रण डाल देंगे और इसे एकदम इवन कर लेंगे। आप चाहे तो एक थाली को घी से ग्रीस करके उसमें भी इसे सेट कर सकते हैं। साइड से भी एकदम स्मूथ कर लीजिए और थोड़ा सा इसमें गार्निश करने के लिए ऊपर से मैं ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लूँगी। इसके बाद ड्राई फ्रूट्स को पहले से ही कट करके रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जमने लगती है। यहाँ पे गया कटा हुआ बादाम और कटा हुआ पिस्ता। एक स्पून की मदद से इसे अंदर दबा दीजिए, अच्छे से सेट हो जाएगा ये। और जब ये हल्का सा गर्म रहेगा ना उसी टाइम पे आप इसे कट कीजिए, वरना ठंडा होने के बाद काफ़ी हार्ड हो जाता है कट करने के लिए। यहाँ पे हमारी बहुत ही tasty besan ki barfi बनकर तैयार है। तो आप भी पूरे स्टेप्स को फॉलो कीजिए और ऐसा ही tasty बर्फ़ी घर पे बनाइए। Thank you very.